प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बढ़वानी की चुनावी सभा को संबोधित करते हुए कांग्रेस पर जम कर निशाना साधा वही आयोजित चुनावी जनसभा में प्रदेश सहित देश के विकास कारियों का उलेख किया मोदी ने कहा कि कांग्रेस मध्य प्रदेश के लोगों से सोने का महल बनाने का भी वादा कर सकती सोने का महल देने का वादा करेगी और फिर कहेंगे कि आलू से सोना निकालूंगा फिर बनाऊंगा हमें राजस्थान के साथ MP को भी बचाना है, उन्होंने नारा बताया कि कांग्रेस आई, तबाही लाई कांग्रेस अपनी काली तिजोरी भरने के लिए MP पर कबजा जमाना चाहती है आप 36 गड़ और राजस्थान में देखिए कैसे क्यांग्रेस की काली कमाई से कमाये गए नोटों के धेर हर रोज निकल रहे है वही मोदी ने उपस्थित जन्स मूँ से संकल्प कराया कि मध्य परदेश में फिर भाजपा की सरकार बनाना है आज कल MP में एक और नारा गूंज रहा है और ये नारा लोगों से दिलों से निकला है दसकों से अनुभव से निकला है आँखों से जो देखा है उससे ये नारा निकला है और क्या नारा चल रहा है सुन लिजिए ये नारा ये चल रहा है कॉंग्रेस आई तबाही लाई कॉंग्रेस आई कॉंग्रेस आई